यहां हर गर में परिवार के किसी सदस्र की तहरे रहते हैं खतरनाक साम। जीव जन्तूओं की भी पूजा की जाती है जिन में से एक साम भी है। बतादें कि भारत में प्राचीन काल से ही सापों की पूजा की जाती रही है। लेकिन बात एकदम सच है दरसल महाराश्टर के सोलापूर जिला में एक गाउ वैसा है जहां लोग सामपों के साथ दोस्तों जैसा व्यावार करते हैं यहां के हर गर में कम से कम एक कुब्रा साप जरूर पाला जाता है इस गाउं का नाम है शेतफल शेतफल गाउं के लोग कुब्रा साप को पालना पसंद करते हैं यहां के लोग सामपों के बिल्कुल कुत्ते या बिल्ली की तरह ही परवरिश करते हैं बतादें कि ये साप इस गाउंव के किसी शक्स को कोई हानी नहीं पहुँचाते हर साल इस अनोखे गाउंव को देखने से कड़ों लोग आते हैं बताया जाता है कि इस गाउंव में आज तक किसी को सापने नहीं काटा शेत फल गाउं के लोग सांपों की पूजा करते हैं इस गाउं में सांपों के कई मंदर भी मौजूद है यही वज़ा है कि इस गाउं में कभी किसी सांप को मारा नहीं जाता शेत फल गाओं के लोगों का कहना है कि शायद इसलिए आज तक किसी को यहां साप ने नहीं काटा यहां के स्कूल, कॉलेज के आलावा पबलिक प्लेस पर भी सांप घुमते दिखाई देना बिलकुल आम बात है यहीं नहीं इस गाओं के छोटे बच्चे भी सांपों के साथ खेलते हैं शेत फल गाओं में मकान पक्का हो या कचा हर घर में सांपों के रहने के लिए जगे बनाई जाती है यहां अधिकतर घर कच्चे हैं लेकिन घरों की छत पर छेद में सांपों के बैठने के लिए जगे होती है